मुझे इसका डिज़ाइन और पैटर्न और नॉर्मली सॉक्स जो होती हैं, ये वाली रेड वाइट सॉक्स अभी नई ली है, पर अभी ये पूरी यहाँ पे सारी इमली की चटनी एक साइड आ गई है, एक साइड इधर।
इसी वजह से ज़्यादा
गाड़ी हो गई थी ना। तो ये बनाया है एकदम टेस्टी सा आलू का चाट, जो फ़िलहाल हर्षिता स्कूल से आके लंच में खा रही है। खा लो।
यम
और मैं आपको अपने चैनल पे वेलकम तो कर दूँ। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मैं ठीक हूँ, मेरी बेटी भी ठीक है। ठीक ही है वैसे, मौसम बदलता है तो थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे चलता ही है। वहाँ पे मैंने उसे आलू की चाट दे दी है बना के, वो खा रही है। आज मैं सुबह लंच नहीं दी थी इसको क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। सुबह से मेरे ना सर में दर्द हो रहा है, अभी भी है। दवाई ले रखी है मैंने, पर अभी आराम नहीं है, शायद थोड़ा सो जाऊँगी ना तब आराम होगा। और यहाँ पर मैंने चढ़ा रखा है दलिया। मुझे दलिया, खिचड़ी ये सब खाना काफ़ी अच्छा लगता है, एकदम लाइट खाना भी हो जाता है और अच्छा भी रहता है। और हम लोग खाते हैं नमकीन दलिया। मे भी आप लोग जानते हो, इसको जो बॉईल किया जा रहा है ना, इसमें नमक डाला है। और यहाँ पर हर्षिता खा रही है आलू की चाट, अच्छी लगी।
बहुत अच्छी टेस्टी एकदम।
और इस वीडियो में मैं <laughs> अपना Socks Collection आपको दिखाने वाली हूँ, क्योंकि मैं बता रही थी ना आपको कि एक मेरे सब्सक्राइबर हैं जो सब्सक्राइबर हैं जो Socks Collection देखना चाहते हैं, तो ज़्यादा डिले करने से अच्छा है कि पहले मैं यही वीडियो दे दूँ, क्योंकि मैं अभी बना नहीं पा रही थी। लेकिन अब जैसे और सामान निकाला तो मैंने वो सॉक्स वगैरह भी निकाल ली हैं सारी। <clears throat> कुछ जो इस साल भी नई खरीदी है वो भी, और जो मेरे पास पहले की रखी हुई थी वो भी सब निकाल ली है। तो बस आप मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा। बस हम लोग एक बार थोड़ा सा खा पी लें, फिर उसके बाद आपको Socks Collection दिखाएंगे, मेरी भी और जो थोड़ी बहुत हर्षिता के पास है वो भी।
तो ये है मेरी वो सारी सॉक्स जो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वन बाय वन। इसमें कुछ नई भी हैं और कुछ जो मेरी पुरानी है वो है, और भी थी काफ़ी सारी आ, मतलब कंप्लीट पैक वाली जैसे ये हैं, पर थोड़ा थोड़ा सा उनके अंगूठे में छेद हो गया था तो वो सब मैंने इस बार निकाल दी। तो ये मैं लास्ट ईयर ही ख़रीदी थी, ये वाला पूरा पैक जो है अभी आपको देखने को मिलेगा। <laughs> और ये बैकग्राउंड साउंड बड़ा भयंकर सा पीछे आ गया था, सायरन की आवाज़ थी। <clears throat> प्लीज़ इग्नोर करिएगा उसे। तो चलिए एक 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 करके दिखा देती हूँ। और स्पेशल मेरे उन सब्सक्राइबर के लिए जो मुझे डेली मेरी रोज़ की वीडियो पे कमेंट कर रहे हैं कि आप अपना Socks Collection दिखा दीजिए, तो ये वीडियो उनको डेडिकेटेड है। यहाँ पे मैं हेल्प लूँगी अपनी बेटी की ताकि वो वीडियो बनाए। ये देखिए यहाँ आकर लेट गई है और मैं आपको ये दिखा सकूँ। हेल्प करोगी? श्योर? ओके। तो यहाँ पे मुझे डन कर दिया है। चलो ठीक है, शुरू करते हैं।
चलो।
तो देखिए सबसे पहले तो मैं आपको अपनी ये वाली दिखा देती हूँ। ये ग्रे कलर की है और थोड़े से मोटे में है, अच्छी क्वालिटी की है और इस तरीके से ये ऊपर से फोल्ड करके ही पहनी जाती है। मतलब ये सीधा ना पहन के ऐसे ही पहनते हैं। तो इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कपड़ा भी बहुत अच्छा है। इसमें एक और कलर है मेरे पास, मैं आपको धीरे धीरे करके दिखाऊंगी और लगभग सारी आपको मेरे पास ये अंगूठे वाली मिलेंगी, मैं यही पहनती हूँ। एक आध होती है जो नॉर्मल होती है सॉक्स। तो चलिए सबसे पहले दिखाती हूँ आपको ये वाली। ये मैं जब अभी कुछ ही टाइम पहले दिल्ली गई थी ना, आप लोगों ने मेरा वो व्लॉग देखा होगा, तो वहाँ से परचेज़ करी थी मैंने। पिंक कलर की है, इसका डिज़ाइन भी देखिए कितना सुंदर है, कलर भी बहुत सुंदर। तो ये देखिए कि ये कलर, इसका डिज़ाइन और पैटर्न, और सेम ये अंगूठे वाली है ये भी। और देखिए दूसरी दिखाती हूँ आपको, ये है ब्लैक कलर की। इनको वैसे अक्सर आ, क्या बोलते हैं, बैलून वाली बोलते हैं इनको। ये एकदम पतली सी होती है और आज स्लीपर के साथ ये कैसे भी इसको बहुत अच्छे से पहन सकते हैं, तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रहती हैं ये सॉक्स। तो एक है ये वाली। पुरानी सॉक्स में से मेरे पास जो अभी बची हुई है, जो फटी नहीं, वो ये वाली सॉक्स है। इसको भी आपने सबसे ज़्यादा मुझे पहने हुए देखा होगा। और एक है ये, इसको मैं एक ही बार यूज़ करी थी, अभी पहनी नहीं हूँ ज़्यादा, अब शुरू करूँगी। तो ये भी इस वाले के साथ की ही है, पर इसलिए थोड़ी सी पतली है। एक ही बार मैं इसको यूज़ करी थी और मैंने छोड़ दिया था, अभी ज़्यादा यूज़ नहीं करी है।
नेक्स्ट आती है कि ये कॉटन की ही सॉक्स, ये बिना अंगूठे वाली है। इसको मैं ज़्यादातर शूज़ के साथ ही कैरी करती हूँ। वैसे तो सारी सॉक्स मैं शूज़ पे ही पहनती हूँ, पर जैसे वॉक वगैरह करती हूँ तो उसके लिए ज़्यादा लंबी सॉक्स की नीड होती है तो ये वो वाली है। ये देखिए, नॉर्मल सॉक्स है, इसका साइज़ लंबा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो मेरी ये नई अभी ख़रीद के रखी हुई हैं, सब देखिए पैक है तो अब आपको ये खोल के दिखा देती हूँ मैं। चलिए पहले ये वाली देखते हैं। नॉर्मल सॉक्स सबसे ज़्यादा जो फीमेल्स वगैरह यूज़ करती हैं, इसमें बहुत सारे डिज़ाइन पैटर्न आते हैं, अभी खोली भी नहीं है ये तो अभी सर्दी इस्तेमाल होने वाली है। एक जो मैं अभी आपको सबसे पहले दिखाई हूँ, ग्रे कलर की सॉक्स जो मैंने ये पहन रखी है, इसी कपड़े की ये वाली सॉक्स है दूसरी। ये है ब्लू कलर में, ये इसकी, इसका कपड़ा और क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये देखिए, ये इस तरह से फोल्ड हो जाती है और ये अंदर से गर्म है। नॉर्मली सॉक्स जो होती हैं, ये वाली अंदर से कैसी होती हैं ये देखिए। इसकी दिखाऊं जैसे आपको, ये देखिए, और इसका अलग से कपड़ा होता है अंदर, बहुत सॉफ्ट है ये। तो ये नॉर्मल जितनी ये सॉक्स हैं इन सबसे रेट में भी ज़्यादा है, महंगी। अब आता है ये जो लास्ट ईयर जब शिल्प मेला लगा था उस समय मैंने ये खरीदी थी। इस बार भी लगेगा पर शायद दिसंबर का एंड हो जाएगा आते आते, तब ये चार का पैक मैंने लिया था, अभी तक यूज़ नहीं किया है। तो चलिए आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि अब तो मुझे पहननी है इसलिए मैं इन्हें खोल ही लेती हूँ। तो यहाँ देखिए पहली सॉक्स, ये कितना अच्छा कलर है, खूबसूरत डिज़ाइन, पिंक रेड वाइट, बहुत सुंदर लगी मुझे तो ये खुलने के बाद देखी तो। सेम ही पैटर्न है इस पे भी, बस इसमें डार्क शेड हो गए, उसमें लाइट दिख रहे थे, इसमें भी पिंक, मैरून और ब्लैक हो गया, ठीक है। और फिर आती है एक ब्लैक फॉरएवर सॉक्स, छोटे छोटे से दिल बने हुए हैं इसमें, सो क्यूट। और ये वाइट, वाइट सॉक्स मुझे वैसे बहुत अच्छी लगती है, इसमें ग्रे वाइट और वैसे ही छोटे छोटे से दिल। एक सॉक्स मैं अपने पूरे कलेक्शन में मिस कर रही हूँ जो कि है प्योर रेड कलर की, लास्ट ईयर या उससे लास्ट ईयर मेरे पास थी, पर इस वाली कलेक्शन में अभी मेरे पास प्योर रेड कलर की, ऐसे वाले रेड कलर की सॉक्स नहीं है। इसमें अगर मुझे मिलती है तो मे बी मैं लेके आऊँगी, नहीं मिलती है तो नेक्स्ट ईयर देखा जाएगा। तो आपको कौन सी कलर की मेरी सॉक्स सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। तो ये है मेरी सॉक्स।
पता नहीं क्या सोच रही है। थोड़ी सी सॉक्स, कितनी सी? थोड़ी सी हर्षिता के पास भी है।
हाँ।
क्योंकि लास्ट ईयर हम दोनों के पास बहुत सारी थी, पर वही थोड़ी थोड़ी सी फट जाती हैं तो हमने निकाल दी। होता क्या है, या तो इस जगह से फट जाती हैं या इस जगह से। तो वो सॉक्स फिर मैं रखती नहीं हूँ, वो मैंने भी निकाल दी और हर्षिता ने भी निकाल दी। तो एक तो इसने पहन रखी है, आपको दिखा देते हैं। ये भी इसके नए कलेक्शन में से थी, जब कल ही शायद यूज़ करिए ना बेटा ये वाली सॉक्स। हाँ तो कल यूज़ करी है इसने। मच्छर आने शुरू हो गए हैं। और जो थोड़ी सी हर्षिता के पास सॉक्स हैं, अभी बहुत सारी नहीं है, क्योंकि पहले जो हम लेके आते थे ना, जो पहले हम सॉक्स खरीदते थे, वो जो बच्चों वाले डिज़ाइन की आती हैं, मतलब जिसमें बहुत सारे कलर्स मिल जाते हैं, वो आ जाती थी। अब क्या है, इसका हाइट बढ़ गई है, साइज़ भी थोड़ा सा बढ़ गया है पैरों का, पर वो वाली सॉक्स लंबाई तक नहीं आती हैं, वो एंकल तक रह जाती हैं। और एंकल में भी फिर क्या है, अब सर्दियों में जो सॉक्स चाहिए वो थोड़ी सी लंबी होनी चाहिए। तो ये थोड़ी सी कलेक्शन हर्षिता की भी है, तो ये वो ही आपको दिखा देगी। तो चलिए देख लेते हैं। तो एक तो है हर्षिता की ये सॉक्स, एंकल सॉक्स ही है क्योंकि ये लंबी नहीं है, और इसको वो सबसे ज़्यादा पहनती भी है, सबसे ज़्यादा पहनती है। इस सॉक्स का तो मेरे ख्याल से बेचारी जब तक अच्छे से नहीं फट जाएगी तब तक ये दूर नहीं जाने वाली है। <clears throat> तो नेक्स्ट है हर्षिता की ये वाली सॉक्स, जो कि वो स्कूल में पहनती है, ये ग्रे और रेड कलर की स्ट्राइप। एक है ये प्लेन वाइट कलर की, जैसी मेरे पास है वैसी सेम वैसी ही है और थोड़ी सी लंबी है। ये दूसरी सॉक्स जो वो अब ये वाली सॉक्स अभी नई ली है, पर अभी हर्षिता ने पहनी नहीं है, तो अभी सीज़न शुरू होने वाली है। और बस एक और बचती है जो कि उसकी टॉप मोस्ट फेवरेट सॉक्स है, और पूरी सर्दी सबसे ज़्यादा वही इस्तेमाल होती है, और वो मॉल से हमने ख़रीदी थी, और उसकी क्वालिटी और चीज़ें काफ़ी अच्छी है और बहुत गर्म भी है। तो चलिए वो भी दिखा देते हैं आपको। तो वो है ये वाली सॉक्स, और ये काफ़ी गर्म है दोस्तों, इसकी क्वालिटी वालिटी सब अच्छी है, और ये पूरा रात में भी इसने खूब पहनी है ये वाली सॉक्स, इसलिए देखिए इस पर कितने रुए हो गए हैं।
इसके अंदर ये फर है।
और ये देखिए इसके अंदर का ये पैटर्न जो है ये पूरा गर्म है।
इसी वजह से ज़्यादा गर्म है।
ऐसी अगर मुझे दोबारा मिलती है तो मैं ज़रूर ये वाली सॉक्स एक आध और लेके आऊँगी, क्योंकि बाकी जितनी भी सॉक्स हैं ना वो ज़्यादा तेज़ सर्दी में आराम नहीं देती हैं। यही सॉक्स है जो एकदम इसको सर्दी से बचाए रखती है, पर इसके रुए कितने ज़्यादा हो गए हैं देखिए, ये सारे क्लीन करने पड़ेंगे मुझे। तो बस दोस्तों यही थी हम दोनों की सॉक्स कलेक्शन। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा अगर नए आए हैं तो।
तो आज मैंने आपकी डिमांड पूरी कर दी है। आप मेरे साथ बने रहिए, मेरा सपोर्ट करते रहिए। आगे भी मैं और भी जो भी चीज़ें मेरे पास हैं उनकी कलेक्शन भी आप लोगों को दिखाती रहूँगी। तो चलिए इस व्लॉग को तो मैं यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक till then take care and bye bye.